सो दोस्तों, हमारे पास ये dvr लगा है hikvision का और lan cable यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है मैंने अपने राउटर से अपने hikvision के dvr में। तो यहाँ पे देखेंगे तो लैन टू पे लाइट ब्लिंक कर रही है, कनेक्शन हो चुका है। चलते हैं अपनी स्क्रीन पे, तो स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, मेन्यू में जाएंगे, आप पैटर्न से लॉगिन कर लेंगे, नहीं तो स्विच यूजर भी कर सकते हैं। फिर कॉन्फ़िगरेशन में क्लिक करेंगे, उसके बाद नेटवर्क में क्लिक करेंगे, प्लेटफॉर्म एक्सेस में जाएंगे, यहाँ पे ip ऑटोमेटिक असाइन है डीएचसीपी पे, यहाँ पे इनेबल करेंगे और करेंगे टिक यहाँ पे और करेंगे ओके। उसके बाद अप्लाई करेंगे, यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो अगर नेट प्रॉपर चल रहा है तो यहाँ पे आपका जो dvr है online हो जाएगा। जैसे कि देख रहे हैं dvr हमारा online हो चुका है। वेरिफिकेशन के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो इसका वेरिफिकेशन कोड है वो हम चेंज कर लेंगे कि अगर आप मोबाइल में कनेक्ट करते हैं तो अगर इशू आता है वेरिफिकेशन कोड का तो आप सेम वेरिफिकेशन कोड डाल देंगे। आई होप कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें।